नमस्ते दोस्तों आपका स्वागत है इसका कीचन में तो आज मैं फिर से आप लोग को अपना इवनिंग रूटीन दिखाने जारी कि मैं साम के समय क्या क्या काम करती हूं तिधर देखिए मित्या भी आ गई मित्या भी अभी खेप में आलू और क्या क्या बुआ रहा था मित् लासुन और जो है और क्या बूआ गया प्याज तो दसपंडार दी में तियार हो जाएगा और लासुन भी एक अक महिना लगेगा और चलते आपको दिखाते कि मुझे गहूं बना के देना है और चावल देना है पिसाने के लिए काफी दिनों से गहूं और चावल मैरा शू में बिनों का तुम्हें नहीं बिनना का बाबू, जुम्साथ लाएं मैं बहुत दोई थी कई पानी से इस परकी में रहें भार लेते हो ठाखा ठाके चोड़ा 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 चाओ जो कि मैंने बना दिया आप जारहे हैं यहु की बारी आगे है तो गेहों को साब देते हैं पहले, जो कम भी मैंने दुला था इसको दे रहा है मसीर को पिछने के लिए तो मम्मा चाय बनाने वाली है तो मैं तूलसी का पत्ता और हरी पत्ती तोड़ने का रही हूं तो अब हम चल रहा है हरी पत्ती तोड़ने, ग्रीन टी इतना बहुत है हुआ है देखें बड़ा साथ्फावा तीज हो गया तो शाम को आधि बनाने चावल भुनुए तहां पर देखें प्याज का ट्रीम हरीमिज और कठाई वह मैंने चूले पर अगदिया है यह हरीमिज हमारे खेत का है आज साम को हम लोग चावल में सब कुछ डाल के टमाटर प्याज और चाना और मेरे मुंफुली भी भीगो दिया था पहले ही तभी आपको दिखाते हूं किस तरीके से बनता है बहुत बढ़ी अलगता खाने में तेल सरसो का जो की गरम गैस में डालते हैं जीर देखे मैंने चावल पहले ही बना लिया था चावल भुनिंगी में यह यह भावना चावल बनाया है अब इसको हम लाल कर लेंगे प्याज और हरीमिश और पड़ी पत्ता को बढ़ी हां सा ब्हुन लेते हैं ते इजहर देखे मेरा प्याज बढ़ी हां सा भुना आ गया है यह खचीक मेरा मनने मेरे घ Haagएं अंकूरी चनाज और मुंफली रिखे चना और मुंफली अब इसको डाल लेते हैं इसको अपय ह्याल्डी वनेगा इसको अश्को सदर्लिय। इा व programme का जेका है और दो भुन गया है और पर आसए ने मेरा इसको अज चाना है नहीं प्श्य शाटवम्सा हम देभा दीव नमक दालेंगी , नास्त पाली नमक दाल लेंगी चावल के नास्ते के साथ हम देड तैनल देदल कुशा करुछ चावल के नास्ता है यह देखियाए तूलसी पत्ता, हरी चाय की पत्ती है और अडिये चीनी ऑर मैंने भाले अजफ काला नमग भी दाल दिया हैं चीनी दाले टें है भी सिकी ठेज्टी में पाइसे की पर्ट फेया मैंने दिखिया भी पाषा की तूटा है इसको भी डाल देंके साक में इस में डालेंगे भूना हुआ जीरा पीसा हुआ इसको अच्छे से पका लेते हैं इसमें डालेंगे चावल पकाईँ डाल दके हैं चा़ल जो कि मैंने सारा डाल वर चला देते हैं तरफे देखिए चावल जो कि हमाने इतना खिला खिला बना हुआ है त lawsuit मिलाने के वार इतना अच्छा लगजा देखने में आप इसमें अपने मन पसंद की सब्जियां डाल सकते हैं सिम्ला में शुआ गाजर बीन स्वजरा जो आपको पसांदों इसमें आप एड़ कर सकते हैं यहां पर देखिए सभी चीजों को मैंने चावल मिला लिया आप अखरी में डाले में नीबू करस निकाल दिया पहले सी उ दालेंगे उपर से धन्यों पत्य को डाल देते हैं अब इसको चला देते हैं साम का नास्ता बनकर रेडी हो गया है तो साम का नास्ता देखिए बनकर रेडी हो गया है साथ में हमारा देखिए चाय भी पग गया है बस इसमें नीबू डाला है तो यह था हमारा साम का नास्त धन्यवार टाटा बाई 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 डाटा बाई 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 बाई